चलें जी, इस लेक्चर में मैं आपको बताता हूँ control flow statements क्या होती हैं। इफ कंडीशन होती है, for loops होते हैं, while loops होते हैं। ये तीन ऐसी चीजें हैं जो बड़े-बड़े प्रोग्रामर्स को अभी तक अक्सर औकात समझने में परेशानी साबित हो सकती है जब वो एडवांस लेवल की प्रोग्रामिंग करते हैं। तो अगर आप इन तीन चीजों को गौर से देखेंगे इस लेक्चर के अंदर, then it will be easier for you. अब मैं अपनी स्क्रीन आप लोगों के साथ पहले शेयर करता हूँ। ओके जी, स्क्रीन आपके सामने नजर आ गई है। मैं यहाँ पे एक नई फाइल बनाता हूँ और आपको control flow statements जो है वो बताता हूँ। यहाँ पे नाम बनाते हैं जी इसका zero eight control flow statements dot P Y. अच्छा, तीन किस्म की होती हैं। पहली होती है कंडीशनल स्टेटमेंट्स, दूसरी होते हैं for loops, तीसरी होती है हमारे पास while loops. इसके अलावा भी काफी हैं, break करना है while loop को, continue करना है, pass करना है, so on and so forth. ठीक है, कंट्रोल स्टेटमेंट्स उनको लूप, loops में बोला जाता है। अच्छा, सबसे पहला काम है हमारे पास वो है इफ कंडीशन, जो हमने पहले भी लगाई है। ठीक है, इसको बोलते हैं कंडीशनल स्टेटमेंट्स। और कंडीशनल स्टेटमेंट्स के अंदर आपके पास कंडीशनल ऑपरेटर्स यानी कि कंपैरिजन ऑपरेटर्स यूज होते हैं। ग्रेटर देन मैंने आपको पढ़ाया था, आपको मैंने लेस देन पढ़ाया था, इक्वल इक्वल पढ़ाया था, नॉट इक्वल पढ़ाया था, ठीक है, और इस तरीके से बाकी भी हमने देखे। अब ये जो कंपैरिजन ऑपरेटर हैं ये कंडीशंस के अंदर यूज होते हैं। अगर एक चीज दूसरे से बड़ी है, अगर एक चीज दूसरे से छोटी है, अगर एक चीज दूसरे के बराबर है, अगर एक चीज दूसरे के बराबर नहीं है, सो इस बेस पे हम अपनी जो है कंडीशनल स्टेटमेंट्स जो है उन्हें बनाते हैं। मैं सबसे पहले आपको इफ लूप दोबारा से बताता हूँ, if condition sorry not loop. अगर x is equal to ten है, हम यहां पे लिखते हैं if x is greater than zero, तो आप क्या प्रिंट कर दो, print x is positive. Simple C condition, ठीक है। मैं इसको प्रिंट करता हूं, यहां पे वो कह रहा है जी x is positive, ऐसे ही है। अगर मैं यहां पे माइनस लगा दूं तो यहां पे कोई आंसर नहीं आया, इसलिए हम लगाते हैं एल्स कंडीशन, ठीक है, एल्स। एल्स के बाद मैं कहता हूं प्रिंट x is negative, सही है। अब मैं इसको रन करता हूं, ये होगी नेगेटिव। लेकिन एक और कंडीशन है ना हमारे पास, वो क्या है, अगर x हो ही जीरो तो क्या होगा, तब भी ये हमारे पास आ रहा है नेगेटिव, क्योंकि x ना तो ग्रेटर देन जीरो है, दूसरी कंडीशन हमारे पास आ ही नहीं रही। But what we can do, हमारे पास एक और चीज होती है इसको बचाने के लिए, that is called elif. Elif क्या होता है? ये वो वाला अलिफ नहीं है बेसिकली, ये elif है। Elif का मतलब होता है पहली कंडीशन पूरी हो, ठीक है, अगर ना पूरी हो तो ये वाली चेक करो, ठीक है, अगर ये वाली पूरी हो जाए तो बोलो x is negative, अगर फिर भी ना पूरी हो तो बोलो x is zero. अब समझ आई, हमारे पास एक ही चीज के अंदर तीन कंडीशन है। x is greater than zero तो पॉजिटिव है, x is less than zero है तो वो नेगेटिव है, अगर x is इन दोनों में से कोई नहीं है तो ऑब्वियसली वो जीरो होगा। ऐसे ही है। तो हम इन तीनों स्टेटमेंट्स को चलाते हैं, रन करते हैं, आपको पता है x जीरो के बराबर है क्योंकि आपने रखा जीरो है, तो आपके पास ये वाली कंडीशन होगी। अगर मैं यहाँ पे टेन लिखता हूँ तो आपका x की वैल्यू हमारे पास पॉजिटिव आ रही है। अगर मैं यहाँ पे इलेवन लिखता हूँ तो आपके पास x की वैल्यू जो है वो भी फिर भी पॉजिटिव है, पीछे सिर्फ माइनस लगाना है, and look x is negative, ठीक है। तो इस तरीके से आप कंडीशनल ऑपरेटर्स को यूज कर सकते हैं। मैंने सिर्फ कौन सा किया है, ग्रेटर देन लेस देन, ठीक है। आप बाकी ऑपरेटर्स का यूज लिखेंगे, समझ आई बात की? Equal to and not equal to, इन दोनों को आप करेंगे, कोई इतना मसले वाली बात नहीं है, आपने सिर्फ ये ग्रेटर देन और लेस देन के कंडीशंस को देखते हुए लिखना है। ठीक हो गया, कर लेंगे ना, कोई मसला तो नहीं है। ओके, इसके बाद जो हमारा अगला जो सेकंड हमारे पास control flow statement है वो है for loops. For loops के बारे में किस किस को पता है कि क्या होते हैं? For loops क्या होते हैं? कभी पढ़ा हो कभी सुना हो? ये तंग करने वाले होते हैं। अक्सर औकात ਪੁੱਛਦੇ ਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁੰਡਾ ਕੀ ਕਰਦਾ, ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਅੱਗੋਂ ਜਵਾਬ ਬੰਦਾ ਅੱਜਕੱਲ੍ਹ ਤੇ ਤੰਗ ਹੀ ਕਰਦਾ ਹੈ। तो ये for loop वही है, काम कोई नहीं करता, तंग करता है। बाय द वे इनका यूज काफी है, एक चीज को बार बार करना, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूं कि ये किस तरीके से काम करते हैं। हम पहले एक लिस्ट बनाते हैं, बल्कि मैं पिछले वाली लिस्ट ही कॉपी करके ले आता हूं, और यहां से ये वाली फूड की लिस्ट, ठीक है, मैं इसे कॉपी करता हूं, यहां पे प्रिंट करता हूं। ये मैंने अपने फूड की लिस्ट जो पुरानी थी उसे कॉपी कर लिया। आप खुद से भी बना सकते हैं, दही भल्ले, बिरयानी, दाल, समोसे, शामी पालक पनीर।
अब हम क्या करेंगे, एक लिस्ट में बारी बारी प्रिंट करेंगे किन चीजों को। Let's see, print, sorry, for food in, इसको हम फूड्स बोल देते हैं, फूड्स। अब लगाएंगे कॉलन, फिर हम कहेंगे कि प्रिंट कर दो किस चीज को, फूड को। हम कर क्या रहे हैं, मैं आपको पहले इसको रन करके दिखाता हूं, फिर इस पे हम बात करते हैं। चेक करें, दही बल्ले बिरयानी, दाल समोसे, शामी एंड पालक पनीर, ये सेपरेटली प्रिंट हुआ है। कैसे हुआ है? हम क्या करते हैं, जब for loops लगाते हैं ना, बात समझने वाली है, अगर आप समझ गए तो यहाँ पे यकीन माने इस लेक्चर का मजा आ जाएगा, नहीं समझे तो फिर मैं दोबारा से कोशिश करूंगा। ये आपकी पहला फूड है, ये दूसरा फूड है, ये तीसरा फूड है, चौथा, पांचवा, छठा, छह फूड है आपके पास। किसमें? एक फूड्स के वेरिएबल के अंदर छह फूड हैं, एक दो तीन चार पांच छह। अब मैं क्या कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं फॉर फूड्स, यानी कि फॉर फूड्स, ये एक फूड, दो फूड, तीन फूड, चार, पांच, छह, छह के छह फूड्स हमने यहाँ पे रखे। हमने बोला जितने भी फूड्स हैं, जितने भी फूड हैं फूड्स के अंदर, यानी कि ये पूरा खाना है, इसके अंदर जितने नाम खाने के पड़े हुए हैं, फॉर एग्जाम्पल फूड्स, ये पूरे के पूरे एक हमारे पास मेन्यू है, मेन्यू के अंदर जितने खाने हैं उनको प्रिंट करो बारी बारी। अब मैं इसको और आसान करने लगा हूं आपके लिए, इसको मैं फूड की बजाय ना, इसको मैं बोल देता हूं मेन्यू, और आसान हो जाएगा, और इसको भी मेन्यू बोल देता हूं, ठीक है। हमने अब क्या किया है, हमने मेन्यू की एक लिस्ट बनाई है और हमने बोला है कि उस लिस्ट में जो जो कुछ है वो प्रिंट कर दो। बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, मेन्यू की सारी चीजें बुलवा रहे हैं Python से। Python हमारा वो वाला बंदा है, हाँ जी उस्ताद क्या खाना है, आप उसको कहते हैं क्या क्या है खाने को, तो वो कहता है ये हमारा मेन्यू है, आप देख लें। तो आप जब उसको देखते हैं या वो मेन्यू खुद से बोलता है तो जितने भी फूड्स इसके अंदर हैं वो आपको बताता है और वो इस तरीके से आपके पास प्रिंट होके आ जाते हैं, ठीक है। अब एक जो समझने वाली बात है ना, फॉर का मतलब है कि पहले ये प्रिंट करो, फिर ये करो, फिर ये करो, फिर ये, फिर ये। हम पहले क्या कर रहे थे, हर एक को सेपरेटली प्रिंट कर रहे थे। फॉर एग्जाम्पल लाइक दिस, यहां पे लिखता हूं मेन्यू, इसका जीरो नंबर फूड। फिर अगर हम दोबारा लिखें इसी को, यहाँ पे और फिर दोबारा लिखें, फिर दोबारा लिखें, फिर दोबारा लिखें, फिर दोबारा लिखें। ये जो काम हम जीरो वन टू थ्री फोर और फाइव ये जो हमने करना था, यानी कि सारे के सारों को प्रिंट करना था लाइक दिस, ये जो हमारे पास आया। अगर हमारे पास ये छह फूड्स की बजाय सौ फूड होते तो हमें सौ लाइनें लिखनी पड़ती यार कोड की। ऐसा ही है। वो जो रेपिटेशन वाला टास्क था ना, उसको फॉर लूप रिप्लेस करता है, यानी कि जितने खाने हैं वो सारे के सारे फॉर लूप आपको एक ही दफा दिखा देगा, एक ही दो लाइन ऑफ कोड्स के अंदर, ठीक है। इस वजह से बजाय कि आप अगर सौ खाने हों या पांच से ज्यादा खाने हैं उनको लिखने के, आप सिंपली फॉर लूप लिख दें। और ये जो मैंने फूड लिखा हुआ है ना, आप इसको एक्स भी लिख सकते हैं, ये आपने नाम रखना है, ये आजादी आपको है। यानी कि द आइटम्स इन मेन्यू, आप इसको आइटम्स भी बोल सकते हैं, आइटम खाने की आइटम है ये बाय द वे, ठीक है। तो इस वजह से आप इसका नाम खुद रखेंगे, और इस नाम से अक्सर औकात अवाम कंफ्यूज हो जाते हैं, यार ये कहां से उठ के आ गया, ये आपने रखना है। ये असल में किसका नाम है, ये जितनी आइटम्स हैं, ठीक है। आप इसको लिटरली बोल सकते हैं खाना, फ्रॉम खाने, या मतलब फूड भी बोल सकते हैं, जो भी आपका दिल करता है। मैं आइटम बोल देता हूँ, यानी कि मेन्यू के अंदर क्या क्या आइटम्स हैं उसने उसको प्रिंट कर देना। जो नाम सही होना चाहिए वो वेरिएबल का होना चाहिए। ठीक होगी, समझ आ गई? कोई मसला तो नहीं फॉर लूप का, ठीक है, ओके। अब काफी लोग ये बोल रहे हैं कि अगर आप मेन्यू को डायरेक्ट प्रिंट कर लें तो वो भी करके दिखा देता हूं आपको। ले जनाब, ये मैंने मेन्यू को डायरेक्ट प्रिंट किया और मैं इसको छुपा देता हूं, कमेंट आउट कर देता हूं। सॉरी, मेन्यू का मानो हो गया, मानो हो गया सच। ले जनाब, ये लिस्ट एज इट इज आ रही है, ये बारी बारी प्रिंट नहीं हो रहे, ये पूरा ऑब्जेक्ट प्रिंट हो रहा है मेन्यू का। इसकी मिसाल मैं ऐसे दूंगा कि वो जो <clears throat> खाना देने वाला भाई है ना, जिसको हम वेटर बोलते हैं, वो भाई आपको मेन्यू पकड़ा के चला गया, ठीक है। वो मेन्यू पूरा पड़ा हुआ है, ये देख लें आप, एक ओवरव्यू ले रहे हैं। लेकिन जब आप एक सिंगल आइटम को पढ़ेंगे then you have to run this for loop, यानी कि हर मेन्यू के अंदर सारी सिंगल आइटम्स, ये इकट्ठा मेन्यू प्रिंट हो रहा है। So there is a difference between that. अगर आप इसको प्रिंट करते हैं इस तरीके से है, अगर आप फॉर लूप को प्रिंट करते हैं then it will show like this, ठीक है।
समझ आ गई बात की? इजी पीजी ओके तो ये for loop आपको समझना बहुत जरूरी है। अब आते हैं while loop की तरफ। ये बहुत बड़ी बला है while loop by the way, अक्सर औकात लोगों को समझ नहीं आती, बट आई विल ट्राई कि मैं इसको आप, आपको अच्छे तरीके से समझा सकूं। While loop, while loops क्या होते हैं? ये चलते रहते हैं अनटिल अनलेस आपको एक कंडीशन बता दें उसे, ठीक है। मैं आपको एक सिंपल से इसकी एग्जांपल बताता हूं। हमारे पास एक आइटम है जिसका नाम है आई और उसके अंदर एक हिंसा मौजूद है, ठीक है। मैं यहां पे लिखता हूं while i is less than six print i, ठीक है। मैं इसको रन करता हूं, ये क्या हो रहा है नीचे, ये प्रिंट हो ही जा रहा है, ठीक है। ये चेक करें, ये बड़ी देर से प्रिंट हो रहा है। ये क्यों ऐसे होता है? जब भी हम while loop यूज करते हैं तो हमें वहां पे बताना पड़ता है कि आई को प्रिंट करो अनटिल छह से कम हो। हमने आई को प्रिंट किया, एक आ गया, फिर एक आ गया, एक आ गया, एक आ गया, एक आ गया, वो एक ही चलता रहा, छह तक पहुंच ही नहीं पा रहा। तो हमने बताया कि जब तक छह तक ना पहुंच जाए तब तक इसे प्रिंट करते रहो। अब छह तक पहुंचाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे हमें आई को प्लस एंड इक्वल टू वन करना पड़ेगा। मतलब ये कि आई के अंदर एक जमा कर दो, यानी कि हमने किया क्या है, आई को प्लस एंड इक्वल टू इस वजह से लगाया, मैं आपको अभी समझाता हूं इसको, पहले मैं आपको रन करके दिखाऊं। ये चेक करें, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। छह से लेस देन हमने बोला है, छह नहीं बोला साथ में। कंपैरिजन ऑपरेटर के अंदर आपके पास इसके अलावा लेस देन इक्वल टू भी होता है और ग्रेटर देन इक्वल टू भी होता है, ठीक है। ये आपने पढ़े होंगे। हमने यहां पे बोला है लेस देन सिक्स और हमने एक जमा किया है। बेसिकली ये जो i plus and equal to है ना, वो ये है i equal to i plus one, ठीक है। तो ये चीज थी वो सिंपली। जब आप इसको रन करते हैं तो आपके पास वन टू फाइव चीज आ जाती है। हमने आई को अपडेट करके आई के अंदर एक एक जमा कर दिया। अगर मैं इसको सौ लिखूं तो ये मेरे पास निन्यानवे तक प्रिंट होगा। क्यों? क्योंकि मैंने लेस देन हंड्रेड बताया, ठीक है। अब ये तो हो गया while loop, हमने कंडीशन बता दी कि तब तक प्रिंट करो जब तक सौ ना पहुंच जाए, हमने लिमिट बता दी, हद मुकर्रर कर दी। हद की तो समझ है ना, हद मुकर्रर कर दी। अब हम क्या करते हैं, हम इसको break भी कर सकते हैं, इसको break भी कर सकते हैं, और हम इसको break करने के साथ साथ इसको continue भी रख सकते हैं। There are many other things in while loop जो हम इंशाल्लाह अभी देखते हैं, फिर हम आगे चलते हैं। और यहां पे लिखते हैं इफ, बल्कि इसको नई कंडीशन में ले जाते हैं। ये तो हो गया हमारे पास एक सिंपल while loop. अब मैं एक नया आपको बना के दिखाता हूं स्ट्रिंग के लिए, क्योंकि हमने इंटीजर का बना लिया। अब मैं बताता हूं for letters in Python, if letter are great equal to H, तो इसको कर दो break यहां पे, और फिर कर दो जनाब प्रिंट इसके अंदर लेटर्स। अब यहां पे क्या होगा, हम for loop को, इफ की कंडीशन को और इन तीनों control flow statements को इकट्ठा यूज कर रहे हैं और break एक चीज नई इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं इसके अंदर। हमारे पास क्या रन करेगा, मैं इसको रन करता हूं। हमारे पास पी वाई टी रन किया, यानी कि पूरे एक लफ्ज के अंदर हमने बोला कि प्रिंट करो पूरे के पूरे लेटर्स को वन बाय वन करके। बाय द वे इसको आप आइटम्स भी बोल सकते हो, जो मैंने पहले भी बताया आपको। तो क्या होगा, पी प्रिंट होगा, वाई होगा, टी होगा, एच जहां पे आएगा वहां पे रुक जाएगा, ठीक है। तो ये इस वजह से हम break भी यूज कर सकते हैं यहाँ पे कि कहां पे break करना है, उसको आप इफ कंडीशन के थ्रू बता सकते हैं। तो हमने फॉर भी यूज किया, एफ भी यूज किया, प्रिंट भी किया और हमने break भी यहाँ पे यूज किया, ठीक है। तो ये कंट्रोल स्टेटमेंट है, break, break करनी। ये loops के अंदर इसको बोलते हैं कंट्रोल स्टेटमेंट। ये break की कंट्रोल स्टेटमेंट है कि ये break करती है एक चीज को जब आप एक कंडीशन बता देते हैं कि यहां तक इसको प्रिंट कर दो, आगे इसको रोक दो। दूसरी होगी हमारे पास continue स्टेटमेंट। मैं इसी को कॉपी करता हूं आपको दिखाने के लिए, और मैं यहां पे ऐसे लिख के break की जगह पे continue लिखता हूं। अब क्या होगा, मैं पीछे वाले को जरा कमेंट आउट कर दूं। अब ये होगा, जब मैं इसको रन करूंगा पी वाई टी यहां तक चलेगा, एच पे break होगा और उसके बाद फिर continue कर पड़ेगा।
ठीक है, आप यही समझ लें कि आप तेज स्पीड से गाड़ी चला रहे हैं, जहां पे जंप आया वहां पे स्लो ही, फिर उसी स्पीड में चलने लगे। So you have a kind of bump here, सही है। आगे चलते हैं और अगला है हमारा pass. इसको अगर हम लिखें, मैं इसी तरीके से इसको प्रिंट करता हूं दोबारा से, यहां पे पेस्ट किया, यहां पे मैं लिखता हूं pass. अब क्या होगा, कोई बता सकता है? करके देख लेते हैं। पूरे के पूरा Python प्रिंट हो रहा है। pass का मतलब क्या होता है? आपको किसी सवाल का जवाब ना आता हो, आप क्या कहते हैं? pass. वो होता है ना यार बजर दबाने वाली खेल के अंदर pass, कि चलता रहने दे जैसे भी है मुझे नहीं पता, मतलब मैं कुछ नहीं करने वाला। ये होती हैं तीन control flow statement. आपके पास break होता है, continue होता है, pass होता है। अब इस लेक्चर में हमने क्या देखा है, कंडीशनल स्टेटमेंट्स, या इसको हम कंपैरिजन ऑपरेटर्स भी बोलते हैं। बेसिकली ये जो नीचे ऑपरेटर्स हैं ये कंपैरिजन ऑपरेटर हैं। कंडीशन के अंदर हमने देखा है जी if condition हमने लगाई है, elif लगाई है या एल्स लगाया है, ठीक है, ये समरी है अभी की। उसके बाद हमने देखे for loops. For में क्या होता है कि आप बारी बारी हर चीज पे इटरेट करते हैं। मिसाल देता हूं आपको, इटरेट का मतलब होता है पेंट के कोट करते जाना, करते जाना, करते जाना, जब तक वो प्रॉपर ना हो जाए। इटरेट का मतलब वो होता है तय दर तय, बारी बारी, एक को लिया, दूसरे को, तीसरे को, चौथे को, पांचवें को, so on so forth. Then हमारे पास आया जनाबे वाला आपके while loop. While loop में हमने क्या किया था, मैं इसको मिनिमाइज कर देता हूं ताकि हमें याद रहे। While loop में हमने एक कंडीशन लगा के बताया था कि यहां तक करते जाना है काम जब तक एक लिमिट ना पहुंच जाए, हद ना पहुंच जाए। Do it while, इसको अंटिल भी कह सकते हैं एट the end, जब तक ये चलता रहे। फिर हमारे पास आते हैं जनाब आपके break, continue एंड pass. यहां तक आपके control flow statements जो हैं बेसिकली, जिसमें कंडीशनल है, for loop है, while loop है एंड कंट्रोल स्टेटमेंट्स हैं, आपको समझ आ गई होंगी। होपफुली ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है लेकिन इस पे आप प्रैक्टिस करेंगे। आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट ये है कि इन चारों पे कम से कम आपने इन चार चीजों पे control flow statements के ऊपर पांच पांच एग्जाम्पल्स बनानी है खुद से। मैंने पहले भी बताया था असाइनमेंट्स मैंने देनी छोटी छोटी है लेकिन होनी काफी है, तो अगर आप करते जाएंगे तो आप programming सीखते जाएंगे। पांच पांच असाइनमेंट्स इस पे बनानी है, ठीक है। और कोशिश करें डिफरेंट कंपैरिजन ऑपरेटर्स यूज करें ताकि आपके कंडीशंस जो हैं वो अच्छे तरीके से बने। एंड इसी के साथ आज का लेक्चर जो है उसे मैं यहाँ पे खत्म करता हूँ, और कल हमारा लास्ट लेक्चर यूट्यूब पे लाइव जाएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर आप इसको बाद में सुन रहे हैं, that would be great.